अच्छे तो काफी सारे students अभी मुझसे ये पूछ रहेते कि सर अभी कितना expected cutoff जा सकता है क्योंकि 2021 का UPSC exam का कितना cutoff जा सकता है बहुत सारी queries आई Facebook पे आई मेरे पास message कि बच्चों ने personally की Telegram पे पूछा कि सर कितना cutoff जा सकता है देखो cutoff अगर हम पिछले पात साल में देखें तो जैसे कि आप इधर देख पाएंगे पिछले चाप पात सालों का देखे 2016 से हम लेंगे 2016 से काफी है तक UPSC ने pattern अपना change किया था UPSC ने यहाँ पे थोड़ा सा current phase part को जादा include करना start किया था तो आप 2016 से देखेंगे पहले गई आपकी 116 cutoff ठीके trend देखिया trend में आप देखेंगे कि cutoff जो है वो धीरे धीरे कम होती जा रही है 2017 में 105 गई 2018 में 98 रही 2019 में again 98 के लग भग रही फिर 2020 में आप देखें तो काफी low cutoff way that is 92.5 अब पिछले साल का exam काफी हद तक tough था ये बोला जा रहा था कि काफी analytical paper है UPSC tough किये जा रहा है exams को अब इस साल तो UPSC ने देखो बच्चों के जो है पसी ने छुड़वा दिये exam में अब अगर आप October में देखें वैसे तो temperature बह आ सकती थी बहुत इसली बहुत सारे student मेरे पास आए कि sir मेरे 88 बैठ रहे हैं मेरे 89 marks आ रहे हैं मेरे 85 marks आ रहे हैं तो अब ये सोचिया आपके 85 जब आ रहे हैं आपके 89 जब आ रहे हैं और अगर आप pressure में नहीं पड़े होते मतलब उन्होंने क्या किया अब ये सोच के कि मतलब इंडिया जब 26 जनवरी 1950 में इंडिया का क्या status था तो बहुत सारे students ने वो question गलत किया अगर आपको preamble पता था था ना तो you would have easily solved that question ऐसे ही और भी questions थे ठीक है तो उनमें क्या क्या है बच्चों ने बहुत सारी गलतिया किये अब ये होता है pressure handling अब of course ही बात है pressure handling का भाशन देने का कोई मतलब तो बैठता नहीं यह आपको उसी time exam में सोचना था जब यह paper tough आया है analytical paper है तो यह analytical और यह tough सिर्फ आपके लिए नहीं है यह सभी के लिए tough है यह सभी के लिए analytical है UPSC ने बहुत जादा analytical paper दिया है तो अब solution क्या है या फिर आप क्या expect कर सकते ह cut off जा सकते है बहुत सारे I know आपने अभी तक बहुत सारे cut off देख चुके होंगे already तो मेरा जो अनुमाने में सबसे पहले आपको वो बता देता हूं उसके बाद हम discussion करेंगे थोड़ा वो जो भी करना है देखो अभी जो 2021 की cut off है according to me ठीक है यह सिफ मेरा personal opinion है जितने मेरे प पता पड़ा है that is आप उमीद कर सकते हैं somewhere around 90 to 92 ठीक है 90 से लेके बयान में तक आपकी cut off रह सकती है और इसमें भी मैं बोलूँगा plus minus two मतलब cut off अगर बच्चों ने देखो क्योंगी इस बार मैंने देखा है काफी सारे students ने exam भी skip किया है ठीक है मेरी जान पेचान में there are hundreds of students जिन्होंने exam skip किया I don't know why they have skipped the exam बट कोई दिक्कत नहीं अब उन्होंने exam किया है तो skip किया है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है हो गया तो हो गया but cut off एक तो कम जाने का कारण ये भी है कि बच्चों ने यहाँ पर exam skip किया है दूसरा यह है काफी बचे hopeless होगे exam को देखे type of questions को देखे और बहुत सारे unknown names को देखे बहुत सारे ऐसे नाम थे unknown से जो बच्चों ने पहली बार सुने थे पहली बार देखे थे किसी ने मतलब कि जो prefer करी जाती है या फिर book list जो suggest करी जाती है उसमें ये सब नहीं थे तो अगर आप current affairs बहुत अच्छे से follow कर रहे थे मतलब आप एक newspaper या दो newspaper daily basis पर religiously पढ़ रहे थे एक से 1.5 घंटा या 2 घंटे और आप एक current affairs की video लगातार follow कर रहे थे चाहे वो कोई से भी coaching institute किये that doesn't matter ठीके बट अगर आप current phase को अच्छे से follow कर रहे थे थे ना तो definitely आपके marks अच्छे आया होंगे ठीके आपको benefit उसका नजर आया होगा क्योंकि क्या है कि questions काफी सारे ऐसे थे जो थोड़ा in-depth में प्रूचे गए अब देखो होता क्या है students मैंने देखे हैं बहुत सारे students ना सि खुद newspaper नहीं पढ़ेंगे या फिर ऐसी वीडियो नहीं देखेंगे जो deeper relation बना रही है newspapers के साथ ठीक है जो अच्छे सही वहाँ पे किसी एक news को cover कर रहे हैं तब तक वह चीज फायदा नहीं देगी आपको अगर हां सिर्फ आपको fact पढ़ने है PCS level के लिए SSC level के लिए तो आप बाकी वीडियो देख सकते हैं अगर आप UPSC के लिए पढ़ रहे हैं तो मतलब आप shortcut मत मारिए और यह आगे के लिए lesson है जिन बचों का इस साल नहीं हो पा रहा है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है बहुत सारे आपको मौके मिलेंगे आगे जिंदगी में यह एक लौत मौका नहीं है don't get disappointed by yourself don't question your integrity don't question your जो भी आपने hard work यहां पर put in किया है don't question yourself don't question your ability आपको अपनी ability पर question नहीं करना है बहुत सिंपल से ची अगर आप बहुत सारे लोगों को देखे ना जितने भी बड़े लोग हैं they are a bundle of failures ठीके उन्होंने जब जिंदगी में हजारों failures करे है जब जिंदगी में उन्होंने 50-100 failures करे हैं तब जाके उन्हें कही न कहीं success मिली है यह आपकी जिंदगी का हो सकता है पहला failure हो सकता है दूसरा failure and I would suggest कि यह failure नहीं है this is a test and trial method this is an experiment आपने किया था अपने उपर अब यह अफकॉस ही बात है there are lack of people giving an exam कोई जरूरी नहीं है हर अब बस यह सोचिए कि आपने जितना फोकस किया था जितना आपने अपना hard work put in किया था उतना आपके marks आये हैं just believe in yourself हम आगे के लिए यारी करेंगे इस बार ना focus रहेगा पूरा का पूरा नहीं इस पर पर पे और हां अब आप यह जानना चाहेंगी जरूर की sir mains के लिए क् should we start preparing for mains और क्या करें कि मतलब दुबार से prelims के लिए start करें तो देखो मैं एक चीट सजेस्ट करूँआ जिन भी बच्चों के marks above 75 आये हैं या फिर above 80 आये हैं start preparing for mains mains इस साल के लिए नहीं क्योंकि आपको पता है आपका prelims काफी हद तक strong है तो आप मेंस के लिए तियारी कीज से क्यों क्योंकि उन्होंने mains के लिए in-depth knowledge उन्होंने concept समझेते उन्होंने चीजों की understanding ली थी अब अगर आपने understanding नहीं ली थी तो definitely आपको नुकसान होगा अगर आपने से facts रटे हैं तो तो इसलिए अगली बार के लिए मैं आपको बोलूँगा अभी से mains की तयारी कर लगबग लगबग आपके ये 56 नंबर के बीच में cut off रहने वाली है और ये guaranteed है मतलब इससे ओपर नीचे ज्यादा नहीं जाएगा बहुत ज्यादा variation नहीं आने वाला है प्लस माइनस टू 90 से लेके इन बयान में तक ऐसा कुछ आपका cut off रहने वाला है तो इसलिए अगर आपके 88 marks है तो इस साल के लिए mains के लिए प्रिपेर करने वाले आप 2021 के लिए आज से ही preparation स्टार्ट कर दिए और अगर आपके इससे नीचे नंबर आए है इससे नीचे marks आ आ जाएगा कोशिश करेगा UPSC भी जुलाई तक में prelims कर दे पूरा आपको सले बस दुबारा से कवर करना है दो महीने तीन महीने तो आपके mains में ही निकल जाएंगे इस साल के लिए और अगले साल के लिए फिर उसके बाद आपके पास prelims के लिए time कम बचेगा तो इसलिए जस्ट अभी काफी हता का प्रिपेर कर चुके prelims के लिए who are getting above 75 और above 80 तो start preparing for mains और जिनके इस से नीचा आए हैं तो वो आधा focus mains पर रखेंगे आधा focus pre पर रखेंगे तो ये चीज़ भी रहने वाली है बाकी चीज़े हम धीरे धीर discuss करेंगे कल की आगे आने वाली वीडियो काफी सारी चीज़े हम छोड़के चलेंगे क्योंकि हमने देख लिया exam में कि UPSC बहुत सारे areas all together skip कर चुका है altogether भूल चुका है उन areas को हम छोड़के चलेंगे और कुछ main focus areas को और ज्यादा focus करेंगे mains पर focus करिए और किसी चीज़ पर आपको focus नहीं करना है अभी चाहिए आपका clear हो रहा है यह नहीं हो रहा है don't lose your heart it is just an opportunity भाई कोई भी हो चाहिए Edison हो चाहिए आपका Newton हो चाहिए Tesla हो चाहिए कोई भी person हो इंडिया से आप कितने बड़े-बड़े method limitations के नाम लिए उनको किसी ने कभी भी उनकी जिन्दगी मौका मौका नहीं दिया but they have search for it उन्होंने यहां नहीं ढूंडा बाहर ढूंडा जिन्दगी सिर्फ UPSC पर start और UPSC पर खतम नहीं होती UPSC is your dream dream को fulfill करना हमारा काम है कई बार dream रह जाता है but still हमें अपनी महनत में कमी नहीं रखनी है ठीक है आ हार वाले बोलते रहेंगे जो बोलते रहेंगे आप अपनी integrity पर question मत करिए आप सोची आपने कितनी महनत करी थी if you have put in your effort 100% तो बिलकुल सोचना छोड़ दीजिए कि हम मेरे अंदर कोई कमी है यह तो किसी के अंदर नहीं है ठीक है तो आप subscribe कर लीजगा ताकि आपको वीडि आपको अपको और भूंद दो आपको अजिए मैंगे वक्ते है यह तोस्ताइ।